पर वो नहीं समझे, इंसान जल्दी से नहीं समझता है, प्यार भाई आगल हो जाता है, तो यह वाला सीन था उसका, वो मैंने, इसने इतना बड़ा वो किया, उसके बाद भी मैंने इसे माफ कर दिया, इसके साथ दुबारा रिलेसेजिम में आया, यह मेरे सामने रोई, कि प् कुछ दिन मुझे घर जाना है, यहां का मौल सही नहीं लग रहा है, मैं डिप्रेशन में आ रही हूं, उस लड़के वएसे, क्योंकि उसने काफी मुझे ब्लेक्मिल किया है, तो मैं घर जाती हूं, घर जाने के बाद आकर सब हम नहीं स्टार्टिंग करेंगे, आग वो ममझें मैं अवा कूछने की कोशिजने की कोसिजने की कोशिस इसकी लेकिन त्मी बिगडती plants में एक दनी इसने बोल दिया मुझ से कि ब्रेक चाहिए काइसा ब्रेक का बोले ह मुझे ऐ नहीं पता कब तक का ब अब मुझे ब्रेक चाहिए, तो मैं जा यह बढ़ता और उनी ह मुझे अभी कुछ टाइम सिंगल रहना है और मुझे पता नहीं मैं सिंगल रहने के बाद कैसे बदल जाओं क्या हो जाए मेरे साथ तो यह उप बिल्कली बद रहना है यह चीज एकसेप्ट नहीं हो रही थे मुस क्योंकि एक ऐसान नहीं बोलो जो भी बोलो यार सची दिल से कोई दिक्कत आ रही हो तो कुछ भी बोल दो मैं सब कुछ करने को तयार हूँ अपना हर चीज बदलने को तयार हूँ अट तो वापिस बज़े छोड़ के मज जाना मतलब जैसे डिट सेम सब कुछ मैंने के बाद भी इसने मुझे छोड़ी दिया तो मुझसे वो चीज एकस अपनी होया थी मैंने काफी मनानी कि समझानी की इस सेपूसिस की काफी रोया इसके सामने पट इसने तो मेरी का आनी बदल दी इसमें सब के सामने जिब-लियम इन्य दोस्ते जेतने अच्छे लोग थे इसके आस-पास उनसे सबसे एक आनिया बताएं कि अनुझ मुछ टॉर कर रहा है मैं हम रिलेसंसी में थे बट अब मैं निकलना चाहरी हूं कुछ प्रोब्लम सी वए से पर्शनल लीजन्स की वए से और अनुछ मुझे निकलने की दे रहा हूं वो वो ब्लैकमिल कर रहा हूं और इस निये तब भी बोला कि अनुछ पर हात उठाया अनुछ मुझे लातों से मारा या जिस इनसान को इतना प्यार किया जिस इनसान को सब कुछ जानने के बाद इतना उसने किया उसके बाद भी उसकी हेल्प की उसके बाद भी उसे उस चीज से निकाला या सारे प्रोब्स मैंने अपने दोस्तों को दिखाए है हर चीज भी क्या था क्या नही अब मैंने सारे प्रूप्स लीट कर दिये, लोग प्रूप्स की वैल्यू करते हैं लड़की या लड़का जो भी, मोश्टी लड़कियां, अगर एक बार दो आसु बाद है तुम्हेरे पास आके यह थोड़ा सा अच्छे से बो दें और कहानी बना दें तुम यकिन कर लोगे यही दुनिया की रियलिटी है, लड़का हजार प्रूम देता देता ठाख जाएगा, पर तुम बिलिव नहीं करोगे, और मुझे इस चीज से ज़्यादा फरक नहीं पढ़ रहा कि तुम बिलिव करो ना करो, जो मुझे कनफेस करना था, मैं वो कनफेस करके जा रहा हूँ आगे काहनी चलते हैं, आगे क्या हुआ फिर, यह सब चीजे बदलने लगी, इसने यह सब कहानी बनाई, मेरी कंपलेंट भी इसने दो तीन जगह मेरी कंपलेंट गी, वहां मुझे बुलाया गया, मैंने पूरी कहानी बिदाई सचे दिल से, वह उन्होंने बिलिव की, वहाँ खतम कर दी बढ़ मेरे लिए कुछ नहीं किया, क्योंकि यार ऐसी लड़की ने जब मेरे साथ इतना किया है, उसके साथ मैं mentally, physical, हाँ तरीके से torture हो रहा हूँ, मैं अपनी मेरी पढ़ा ही अफेक्टोरी, मेरी mental health affect हो रही है, उस चीज का उससे कोई punishment नहीं मिलना वह ऐसी लोगों के साथ आये, खेले चली जाये, उससे कोई फरक में पड़े, फिर आगे क्या हुआ, मैंने काफी कोशिस की, मैंने ये तक बोल दिया उसे कि अटलिस जोस बनके रह ले, बट उसने मानना बिल्कुल मना गर दिया, ठीक है, ओके, फाइन, मैंने वो भी चीज एकसेप्ट कर लिए इस टाइम पर, जब मुझे लगने लगा कि अब ये नहीं आ सकती वापिस, उसके कुछ जिन बात मुझे पता लगता है, कि वो अभी एक नए रिलेसंसिम में है, और वो कब से है, जब से उसने मुझे छोड़ा है, उससे पहले से, तो मुझे नही रिय लड़का ए, शमर इसकूल होता था तो उसमें वीडियोग्राफी करने आता था था, फोटो वगरा है लेगी, और वो जब आता था था यह पर तो इससे हम समर इसकूल में काम करते थे, तो इससे काम ही फ्लेट करता था, लेकिन उस टाइम हम रिलेसंसिम में थे, तो मैं यह इससे बचाकर रखता था, मैं उससे बोलता था कि वो लड़का अच्छा नहीं फ्लेट करता था, और अच्छी वाली नहीं गंधी वाली फ्लेट, और यह नहीं समझे उस चीच को, और उससी के साथ एक लेसंसिम में चली गई, यह प्रोब्लम यह नहीं कि किसी बंदे के सा कि विवादार साइड में मजे ले रहा होता है, और इससी इड़ दे सेम धी है, इसने सब दोस्तों को, सब को जिसको भी बताई अपनी कानिया, मुझे भी कही बार बताने की कि कि मैं डिप्रेशन में जा रही हूँ, मुझे प्रोब्लम हो रही है, मैं अंदर अंदर घुट मर रही हो, मर रही हो, मैं दबाईया ले रही हूं, डॉक्टर्स के पास जा रहे हैं, डॉक्टर्स थेरपीज ले रहे हूं, जब कि ऐसी रियलेटी थी ही नहीं, रियलेटी थी यह ती यह उससे मिलने जाती थी, उसके घर जाती थी, होटेल्स में जाती थी इसके जाती थी, स इस बंदे से निकलने के लिए क्योंकि वो इसे ब्लैकमेल कर रहा था और मैं ऐसी सेम सिमलर केस में इसे एक बार निकाल चुका था जब इसका सबसे स्टार्टिंग वाला केस था अन्सु वाला वो लड़का इसके घर के सामने रहता था उसे उस टैम बड़े असानी से मैं निकाल सुकाता तो इसे लगा कि मुझे प्यार करता सच्चा प्यार करता इसका यूज करो इसे चीज से निगाल दो उसके बाद इससे लात मार देना तो इसना मेरे यूज किया उस चीज से इसन निकल ले मेर मैंने निकल भी दिया मैं पागल हूँ उसके बाद क्या हुआ उसके बाद कहा नहीं बदल गई यूज कर लिया उसके बाद मुझे छोड़ दिया आफ्टर देट जब यह पता चला मुझे कि इतने दिन से भी मेरे पागली बना रही है सब लोगों का पागल बना इस अब को जूट बोल यह चीज में एक्सेप्ट नहीं कर सकता ठीक है यार तुम रिलेसंसिप में कमपेटबल नहीं हो पा रहे है तो सब सब से पहले चीज क् आपने उन्हें सोट आउट किया जाता है रिलेसंसिप तो खतम नहीं कर दिया जाता है एक ड़िया है ऐसी नुर्मली कि I I I Khtam कर दिया एकदम चीजसर कीज सोट कि जाती है इसने सोट करनी की कोसिज ही नहीं कभी सबको यह बताय है मैंने बहुत कोसिज की बढ़ कभी किय और नुनी तो मेरे पास कोई फैक्ट करने के लिए डिंधर करे मेरेन वर्याहिक है जब इसोडरा है मैंने अपनी लाइफ बरबाद किया इसके चक्र में इसके लिए सब कुछ किया लोग कहेंगे अब लाइफ तुने इसके चक्र में क्यों बरबाद कर ली सही कर लेता है इतना आसान नहीं होता है जब इनसान कही से connect हो जाता है जब इसे अंदर से connect हो जाता है अंदर से अपना मानने लगता है तो नहीं हो पाता है एक माँ होती एक बेटा होता है अगर बेटे को कुछ हो जाए मा को कुछ हो जाए तो बेटा कुछ नियाद रखेगा, कुछ साल याद रखेगा, मूवन हो जाएगा, ज़्यादा फरक नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर बेटे को हो जाएगा, मा जिन्द की बार याद रखेगी, जिन्द की बार रोएगी अपनी आखरी सांस तक, चाहिए बेटा वो कितना ही गला था, कितना ही बुरा है, कुछ भी है, वो अपने बेटे को नहीं छोड़ेगी चाहिए उसके बेटा टेरिस्ट क्यों ना है, मा अपने बेटे को कभी नहीं छोड़ती प्यार करना, तो ऐसी मेरे साथ भी है, लोग होते हैं ऐसे reality में अब लोग बोलेंगे उसने तो उसे जनम दिया था इसलिए ऐसा करती है जरूर नहीं होता है यार ऐसी दुनिया है अभी भी लोग है ऐसे जो एक बार कनेट फील कर ले तो जिन्द की भर रहते हैं वो नहीं निकल सकते उस चीज से मैं और मुझे कुछ प्रोब्लम नहीं दी इस चीज से निकल लेगी मतलब ठीक है मैं एक तरफ प्यार करके भी जीत अब यह ऐसे चीज नहीं करती यह दोका नहीं देती दो बार एक बार नहीं दो बार मतलब इतना प्यार किया मैंने इसे इतना बचाया लोगों से उस बंदे से बाहर निकाला इसे उसके बाद भी इसने क्या किया जब मैं इसे बार बार बोल रहा था कि मज जा छोड़के प्लीज मज जा इससे रिक्वेस्ट कर रहा था जब इसने हर तरहीं के अपना लिये का किया और जब नहीं हुआ तो इसने क्या करना स्टार्ट कर दिया मेरे खिलाफ चीज़े बढ़कानी लोगों को स्टार्ट कर दी कि कुछ ना कुछ ऐसा हो जाए ताकि मैं कैमपस से निकल जाओ कैमपस या खोड़के चला जाओ बंदनामी के चक्कर में यहीं मुझे कैमपस वाले निकाल दे और गुरुवार को ग्रेटर नॉड़ा इस्थे ते एक यूनिवर्सिटी से दिल दहला देने वाली बारदात सामने आई यहाँ पर एक चात्र ने अपनी है साथ पढ़ने वाली चात्रा की गोली मार कर बेरहमी से हत्या कर दी और खुद को भी मौत के घाट उतार दिया आरूपी ने मर्डर और खुदकुशी से पहले एक वीडियो बनाया उस वीडियो में गल्फरेंड की हत्या से जुड़े कई खुलासे और गुनाहों की कबूल नामे के स्टोरी भी रिकॉर्ड की इस वीडियो में आरूपी अपनी गल्फरेंड के रिष्टों से लेकर एक कदम उठाने की बात कह रहा है और सबसे पहले वो वीडियो न्यूस 18 आपको दिखाएगा जिसमें कातिल ने अपना कबूल नामा रिकॉर्ड किया है हाला कि पुलिस पूरे मामले को लेकर जास परताल में जुड़ कई है रिलेशन्शिप से जुड़ा हुआ ये पूरा माम जिसके चलते वो लड़की का मर्डर कर रहा है हाला कि पुलिस पुरे मामले को लेकर जास परताल में जुड़ कई है और अब ये तस्वीरे भी आपको दिखा रहे हैं और वो वीडियो भी आपको दिखाएंगे जो कातिल ने हत्या करने से पहले आत्मा हत्या करने से पहले रिकॉर्ड किया था और जो गुनाह उसने किये हैं उन सभी का कबूल लावा एक वीडियो के जरीए हम आपको दिखाएंगे तो ये घटना सल की तस्वीरे भी आपको दिखा रहे हैं और दूसरी तरफ आप ये सिसी टीवी फुटेज देखिये जो हत्या के दौरान का है किस बेरहमी से यूवक ने यहाँ पर हत्या की है और उसके बाद यूवक का एक वीडियो भी सामने आया जिसमें वो कबूल करता ह हुआ नजर आया 22 मिनट का वीडियो जो उसने इस पूरे हक्ते अकांट से पहले रिकॉर्ड किया था हेलो आवर्ड माइनेम सानुच कुमार और इस वीडियो के थे तरूब मैं यह बताने जारहूं जो मैंने एकसंस की है यह वीडियो आपको मेरे एकसंस के बाद मिलेगी तो पूरी वीडियो देखना लाश तक देखना तब भी आपको पता चल पायागा कि मेरे एकसंस तो स्टाइट करते हैं, मैं बहुत थोड़ी सी पहल अपनी काने बता था, मैंने बहुत अच्छा लड़का था यार, I wasn't good, बहुत, मैं कभी किसी को फाल तो परिशान नहीं करता था, कभी किसी को कुछ उल्ट अखीदा नहीं बोलता था, पढ़ाई में बहुत अच्छा था, इस्पोर्स में बहुत अच्छा था, नैशनल लेवल का फ्रेयर था, अथरा ठीक में, महुत सबकु सही चल रहा था, बढ़िया, फिर मत कोलिज आया, कोलिज आने ये बाद मुझे गलड़की मिली, इसने यहा, इसने यहा चला सिया, सैकंड इयर, अब अब थर्ड इयर में मेरे साथ थी, and she came into my life, and उसने में लाइफ आकी बदल दी पूरी, उससे पहले मैंने काफी दर्द जहले हैं लाइफ में, काफी प्रोब्लम में जहले दी लाइफ में, मेरी एक सिष्टर थी, and उनकी साथी हो चुकी थी, उनका एक बच्चा भी था, and उस सब के बाद भी बहुत अच्छी फैमली चल रही थी, and she was burnt alive by her husband, and she was burnt alive, then my uncle, last year, he also died due to heart attack, because her wife left him, why she wanted to be with another man, and uncle ने हर चीज़ की, everything he did for her, पैसा भी दिया, हर चीज दी, प्यार भी दिया, सब कुछ दिया, but, कुछ लोगों की फित्रत होती है, वो नहीं बदलती है, and she left him, and उनके दो लड़के थे, वो भी साथ ले गए, and उन्हें ऐसा बना दिया, कि वो पापा तक नहीं बोल दे थे, अपने पापा को, तो, वो तूट चुके थे इंदर से, and heart failure के मेंजिसे, he died, तो ये मेरे काफी close थे, बहुत ज़्यादा close थे ये लोग, and उसकी वैसा कुछे mental trauma काफी हुआ, काफी प्रॉब्लम जहली मैंने, काफी सद्वे में रहा मैं, काफी time का, but देरे देरे चीज़े overcome होगी, मैंने कर ली, strong हुआ, कर लिया, then, इसनेया came into my life, बतलब चाचा से तो पहली आगे थी, चाचा वाले case से, but after Didi, and उसने सब कुछ ऐसा किया, बतलब ऐसा दिखाया, कि इससे बहुत अची लड़की है, इसकी लाइफ में एक लड़का था, अंसू, उससे वो इसे परिशान कर रहा था, ऐसा इसने दिखाया, मैंने उससे इसका पीशे छड़वाया, उस उस toxic relationship से निकलने में इसकी help की, बेना किसी को कुछ भी बताए, किसी को कुछ पता नहीं चला, मैंने पूरी help की इसकी, after that, जब मैंने इसे help की, मैं अच्छा लगने लगा, and then superposed me, पूर अक्छे से इसने सजाया वजाया, बढ़या से, and a grand proposal kind of thing, it's a proposed me, मैंने इसे मना किया था, पहले starting में, क्योंकि दो तीन दी पहले सी मुझे लग रहा था कि civil proposal में, मैंने मना किया था कि ऐसा कुछ मत करना, क्योंकि मैंने लाइफ में जो मेरे अपने हैं, जिने मैंने अपना माना मैंने काफी लोग होया है, and I don't want to lose you, so we will be best friends, but not in a relationship, we will think about it later, but not right now, but नही मानी, कोजमीन वेरी good manner, grand manner, so I could resist, I accepted her proposal, and then we came, we came in a relationship, after that, कुछ time, बहुत अच्छा चला, सब कुछ, हमारे दोनों के इंडेस्टैंड़ने के इसाब सी चलता था, मुझे लगा, सब कुछ अच्छा चल रहा है, बहुत अच्छा चल रहा है, बढ़िया है, हमें लगता था कि बहुत अच्छी अंडेस्टैंडिंग, बहुत अच्छा था नहीं, रियारिटी कुछ और रही थी, लास्ट यह जब मेरे अंकर की डैथ हुई, तो मैं अपने बर्ड़े पर घर गया हुआ था, एंड देन, वो यहीं पर रुकी हुई थी, सी स्टार्टिड चीटिंग ओन मी, वो भी किसके साथ? एक मैस वरकर के साथ, जिसका नाम था सुटोस पांडे, इसने कुछ पता नहीं चलने दिया, बिलुकुल भी, जब मैं सो जाता था यहा, उसके बाद उससे मिलने जाती थी, विएच के पीछे, केमऱ्चेक कर बासकते हैं अठ्गू मैं सो जाता था, उसके बाद यह पर कोफोज पें मैसिज, बहुँ इसके बात करती थी, डिलीट करके आती थी, वो मुझे कैसे पता चला पूरे एक साल तक इसने चीट किया मुझे और उस बंदे के साथ इतने सब कुछ किया जो कर सकती दी जो मेरे साथ भी करती दी लाइक इन रिलेशनसिप, फिजिकल रिलेशनसिप एवरिटिंग सी डिल और उसके बाद मुझे पता चला जब हमारी लास दिसंबर थोड़ी लड़ाईया बढ़ने लगी छोटी-छोटी चीजो को लेकर क्योंकि पहला ऐसा था कि ये सब कुछ समझने लगती थी समझती थी, मैं भी सब समझता था अंडरस्टेंडिंग थी पड़ इसके बाद क्या हुआ चीजे बिखरने लगी समझने बंद हो गए मैं इससे काफी बोलता था कि इसने यूर चेंजिंग ये हमारे रलेसंजिप को प्रोब्लम में ला सकता है तुम बदल रही हो चेंजिस आ रहे तुमारे अंदर लुक इंटु देट बड़ उन्हे तो भूत सवार था तो जब चीजे सामने आई एक दिन आचानक रो रही थी है तो मुझे बुलाया इसने वो इसने मुझे पूरा स्टोरी बता दी कि मैं अब तुमसे मिलनी पाऊंगी अब कभी भी मैंने तो मैंने साथ बहुत बड़ा दोका किया है चीट किया है यह किया है वो किया है अब मिलनी का होगी तो मैं तो पूरा सोग था पहली बात तो कि यह क्या होगी मेरे साथ फिर मैंने रिलेज किया कि चलो ठीक है, मैंने तो सच्चा प्यार किया था, इसने चाहे नहीं किया, मैंने तो सच्चे दिल से अपनायाद, अपना माना था, आज कल ऐसा होता नहीं, लोग छोड़के चले जाते हैं, लोग अलका सा किसी के बारे बारे सुलें, इसके बारे बुढ़के देखते भी नहीं तो मैंने इससे पूछा कि अब क्यों बता रही हो फिर मुझे, अगर तुम्हें जाना उसके साथ रहना है, ठीक है, you can go, मैं नहीं रोकूंगा तुम्हें, तुम्हारे साथ ही रहना है, वो मुझे अच्छा लड़का नहीं लगा, वो मुझे टोर्चर कर रहा है, हर तरीके से तए मुझे ब्लैक मिल कर रहा है और मुझे इस चीज से भाहर निकालो, तो मैं ने फिर भी, सब कुछ भूलते हुए, उसे उस चीज से बाहर निकाला, बहुत हैपकी उसकी, safely उसे भाहर निकाला, किसी को कुछ पता नहीं लगने दिया, सब को यह जिसको भी पता लगा, कि ऐसा reality थी नहीं, पुरी reality थी यह थी, एक साल सा वो इस बंदे के साथ relationship में थी, और उसके पास सारे reports से, सब चीज चैट से होती है in relationships की, तो लास्ट में इसने ये करने स्टार्ट कर दिया था, कि उसे मना करने स्टार्ट कर दिया था, कि नईया मैं तेरे साथ नहीं रहूंगी, तेरा हो गया बस यह हो गया मैं, फिर लेकिन एक बार इंसान emotionally connect हो जाता है, तो प्रोब्लम होती है न, तो उसने थोड़ा सा करने की को को दिखाएगा, जिसमें कातिल ने अपना कबूल नामा रिकॉर्ड किया है, हाला कि पुलिस पूरे मामले को लेकर जास परताल में जुट गई है, रिलेशनशिप से जुड़ा हुआ ये पूरा मामला है, लड़के ने धुका देने पर लड़की के हत्या करने का, यहां पर कबूल नामा भी किया है, और साथी उसने स्विकार किया कि लड़की उसके साथ में रिलेशनशिप में थी और धोका दिया जिसके चलते वो लड़की का मर्डर कर रहा है, आला कि पुलिस पूरे मामले को लेकर जास परताल में जुट गई है, और अब ये तस्वीरे भी आपको दिखाएंगे जो कातिल ने हत्या करने से पहले आत्म हत्या करने से पहले रिकॉर्ड किया था और जो गुनाहा उसने किये हैं उन सभी का कबूल लावा एक वीडियो के जरीए हम आपको दिखाएंगे तो ये घटना सल की तस्वीरे भी आपको दिखा रहे हैं और दूसरी तरफ आप ये सिसी टीवी